एक से यहां फॉर से कर सकते ओर कहां और संट करते हैं वैस अगर आ लास्ट प्रीवियस देखा हो मार्केट ने अपने ट्रेंड लाइन का और अपने फ्राइट थस्टे के लोग का एक गैप डाउन से ब्रेकडाउन दिया और इमेडियेट मौर्णिंगे बहुत शार्प अच्छा मूव था अगर किसी ने कैट्टर किया होगा इमेडियेट एक बहुत बड़ा एक रीकवरी एक वी शेप रीकवरी या रिवर्सल मार्केट ने शो कर दिया है तो अगर आपको प्राइज एक्षन दिखाऊं तो हमें अगर इस लाइन को रेस्टेंस को आगे ड्रॉ कर दूँ तो सेम वही 18,340 का वो रेस्टेंस है जो मार्केट प्रीवियस वीक पूरे वीक में क्रॉ एक भी दिन नहीं कर पाया एक दिन गैप अप से खुला इमेडियेट नीचे आ गया रिवर्सल तो आप देख सकते हूं बहुत मेजर राइस्टेंस है हमारे पास और अगर आप इस यह ट्रेलान का तो ब्रेकडाम हो चुका है तो अगर इस प्राइज एक्षन को मैं नीचे क्लोज करी और इमेडियेट एक रिकवर कर दिया तो यह एक मेजर सपोर्ट है जहां पर बुल्स बहुत स्ट्रॉंग और कैसे भी तरीके से मार्केट यह लेवल गिव अप नहीं करना चाहा रहा है 18,220 है हम रावंड लेवल माल लेंग 18,200 का और अगर आपको मैं ए नीचे एक सपोर्ट है जहां मार्केट सारे लास्ट वी काफी चा सपोर्ट लेता रहा एक बार कर गया है एक बनाके लोगों लोगों के यहां बहुत अच्छा एक ब्रेकडाउन देकर रीकवर कर गया तो इन-केस जाइस अब हमारा लिए सिंपल प्लान ने कल आ करिक इस र तो हम एक काफी क्रूशियल सपोर्ट जो हमने भी डिसक्स करा उसके आसपास खुलेंगे यहां पर टू हनेड़ मुविंग आवरेज भी है जब मार्केट इस लेवल को ब्रेकडाउन और रिटेस्ट करके वापस जब नीचे सेलिंग के लिए निकलने लगे तो आप रिटेस्ट पर इसको शॉट कर सकते हो आपको काफी चेक सेलिंग प्रेशर देखने मिलेगा और इनके मार्केट इतना बड़ा गैप डाउन नहीं ख सकता है हमारा सिंपल पहले टार्गेट 18,400 होगा लगता है कि मार्केट 18,500 की तरफ बहुत तेजी से जा करता है बहुत अच्छी रेंज है ऊपर रेस्टेंस है नीचे 200 लेवल का सपोर्ट जोन है 18-200 का किसी भी रेंज का ब्रेक आउट है तो हमें बहुत अच्छे सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको डेली ऐसे मिलता रहे और आज में खास आपके लिए एक स्विंग ट्रेडव इंट्राइडे सेट अप भारती एटेल पे जो आपन बैंक निफ्टी के बाद डिसकस करेंगे तो अपन बैंक निफ्टी ने क्या किया और इसको आप कल कैसे इसके बाद मार्केट इसी रेंज में खुला आसपास थोड़ा सा कैप डाउन खुला यहां आप देख सकते हो इमेडियेट अपना फ्राइडे का लो के नीचे एक कैंडिल के नीचे केंडिल करी इसने भी जैसा निफ्टी ने बेटर बनाए इसने भी बेटर बनाए और इम के पास रीजन होता है और उससे हमें लड़ना नीचाहिए ठीक कोई बात नी हो गया तो अगर आप एक और बात ध्यान से देखोगे हमने डिसकस किया था कि अगर मार्केट यह रेंज को उपर साइट भी ब्रेक आउट करेगा यह थस्टे के हाई को तो हमें बहुत अच्छ बहुत अच्छा टार्गेट हुआ है और अगर आप अप प्राइस एक्षन की बात करो तो बैंक निफ्टी क्योंकि अपने अल्टाइम हाई पर है तो और ऐसे लेवल बहुत थोड़ी वॉलेटलिटी हो सकती है तो अब इसमें हमें क्या करना चाहिए कि आप देखोगे यह जो लेवल ब्रेक आउट का है रेस्टेंस का था जब मार्केट इसको नीचे आके टेस्ट करेगा तो यह री टेस्ट या सपोर्ट का काम करेगा और यहां से में बहुत अच्छा बुलिश्टम 46600 का राउंड लेवल यहां से में काफी एच्छा एक सपोर्ट देखनी मिल सक में के लिए बहुत छोटे-छोटे स्केल्पिंग के टार्गेट है और ज्यादा पोटेंशियल है नीचे का बहुत बड़ा रिवर्सल या कुछ अलगी न्यूज आ जाए ऐसी कि एक दम से क्रेश हो जाए तो बात अच्छा बुलिश में टाम उपर साइट कर सकता है नीचे करके अपने वापस फ्राइडे का यह रेस्टेंस का स्विंग क्रॉस करता है तो आप इसको कंटिनेशन में लॉंग कर सकते हो बैंक निफ्टी ट्राइब करें करें का बहुत अच्छा एक सेटप बन रहा है तो वह मैं आपको एक्स्पें करता हूं आप देखोगे भारती आप यह रहा है कि अगर आप ऊपर एसी ट्रेंड लाइन का काफिछ रेस्टेंस है नीचे से अगर आप इस पॉइंचे से बना लिया है तो बोच साइट पोटेंशन है कि दोनों साइडी ब्रेक आउट दे सकता है अगर आपको मैं एक चीज़ हाइलाइट करूं आप देख स्ट्रॉंग रेस्टेंस है जो मार्केट पूरे दिन कंसोलिडेट करके ब्रेक आउट नहीं कर पाया तो हमने एक रेस्टेंस और एक ट्रेंड लाइन देख लिए और फ्राइडी के प्राइस एक्षिन को अगर आप देखो कि तो कंप्लीट साइडवेज मार्केट है मतलब सपोर्ट की ट्रेंड नहीं और नीचे 786 का यह सपोर्ट फ्राइडे के लोगा इसको ब्रेकडाउन कर देता है तो हमें काफी अच्छा एक सेलिंग प्रेशर देखने मिल सकता है कि वह पहला एक मेजर सपोर्ट भी आएगा वह सेविंग आएगा जहां से मार्केट ने आप मेंने चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करूं ताकि आपको रेगूलार ऐसा कंटेंट बनता रहे हैं थैंक्यू आइज